Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं आम की लौंजी। इसके लिए मैंने लिए हैं 500 ग्राम ये कच्चे आम हैं। इन्हें हम अच्छे से धो लेंगे और धोने के बाद में हम इन्हें छील लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये कलमी वाले आम हैं। कलमी आम मीठा होता है और जो देसी आम होता है वो खट्टा बहुत होता है। तो आपके यहाँ जैसे भी आम मिलते हों आप उन्हें ले सकते हैं। ये देखिए, इसके हमने बीज इस तरह से निकाल लिए हैं। अभी इसके जो बीज हैं वो पके नहीं हैं, इसलिए आसानी से कट रहा है। अगर आपके यहाँ के आम में बीज पक जाएगा तो आप उसे ऊपर का गूदा इस तरह से काट के निकाल सकते हैं। और अब हम गैस पर पैन चढ़ाएंगे। उसमें मैंने दो टेबल स्पून तेल डाला है। अब ये मेरे पास एक चम्मच सौंफ है, एक चम्मच कलौंजी, एक चम्मच खड़ी धनिया है और एक चम्मच जीरा, हींग चुटकी भर। इन मसालों को हम तेल में डालकर थोड़ा सा कलर चेंज होने तक रोस्ट करेंगे। और ये देखिए, इनका कलर चेंज हो गया है। अब हमारे पास ये जो कच्चे आम हैं इन्हें हम डाल देंगे और डालकर हम इसे थोड़ा सा चलाएंगे ताकि हमारा जो इसमें जो अमिया है ये अच्छे से भुन जाए। अब इसमें हमने एक चम्मच हल्दी डाल दी है और हल्दी को भी डालकर हम इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे इस तरह से चलाते हुए ताकि इसमें थोड़ा सा सौंधापन आ जाए और जो हमने हल्दी डाली है वो भी इस तरह से चलाते हुए में पक जाएगी। और अब हम इसी समय इसमें डाल देंगे नमक और नमक डालकर भी हम इसे थोड़ा सा चलाएंगे, एक दो मिनट के लिए और चला लेंगे ताकि इसका सौंधापन अच्छे से आ जाए। तो इसे मैंने तीन से चार मिनट इसी तरह से चलाया। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो ये एक गिलास पानी का इस्तेमाल मैंने किया है। और अब हम इसमें लगा देंगे ढक्कन और पाँच मिनट तक हम इसे अच्छे से पकने देंगे। तो पाँच मिनट बाद देख लेते हैं। तो ये आम का कलर पहले से कुछ चेंज हो गया है, तो इसे हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, आम बिल्कुल पक चुका है। अब इसे और पकाने की आवश्यकता नहीं है। तो चलिए अब हम इस पे डालते हैं गुड़। तो चूँकि मैंने बताया था ये आम थोड़ा सा मीठा है, कलमी वाला है, तो इसमें ज़्यादा गुड़ मैं नहीं डाल रही हूँ। मैंने एक कटोरी गुड़ डाला है। आप चेक कर लीजिएगा। अगर आप चाहें तो गुड़ और चीनी बराबर मात्रा में मिलाकर डाल सकते हैं। तो ये देखिए, अब हम गुड़ को थोड़ा सा मेल्ट होने तक पकाएंगे। खोल कर ही इसी तरह से पकाना है। और ये गुड़ अब हमारा मेल्ट लग रहा है, अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम डालेंगे मसाले। तो ये मेरे पास है एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच कुटी लाल मिर्च, भुना हुआ जीरा, चाट मसाला, सोंठ पाउडर और काला नमक। सभी की मात्रा एक समान है। तो इस तरह से हम इसे चला लेंगे। क्योंकि हमने काश्मीरी लाल मिर्च डाली है तो इससे कलर बहुत अच्छा आता है। जब हमारी चाशनी पक जाएगी तो इसका कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर बनाएं और ये जब हम खाते हैं तो खाने में बहुत ही बेहतरीन स्वाद लगता है। बिल्कुल मुझे बाज़ार वाली समोसे की चटनी की याद आती है।
तो आप इसे बनाइए और समोसे के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए। बच्चे तो इस चटनी को बहुत ही प्रेम से खाते हैं। और फिर मुझे बताइए कि कैसी बनी है। फ्रेंड्स, अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।